दोस्तों उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं हूं आपका दोस्त निज़ाम, एक नए वीडियो के साथ हाजिर हूं। bitcoin और cryptocurrency मार्केट के बारे में बात करेंगे तो वीडियो को ध्यान से देखना। वीडियो करते हैं शुरू। दोस्तों हमारे वीडियो अगर अच्छे लगते हो तो लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म से। और जो लोग नए हैं चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें। वन थाउजेंड का लाइक है टारगेट इस वीडियो में, तो वन थाउजेंड का टारगेट पूरा करें। ध्यान से देखें वीडियो को। तो चलो दोस्तों वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो यहाँ पर देख सकते हैं कॉइन मार्केट कैप पर हैं और यहाँ से अगर हम बात करेंगे तो मार्केट कैप में थोड़ी सी गिरावट देखने को मिल रही है two point eight two percent की। प्राइस bitcoin के प्राइस की अगर हम बात करेंगे तो thirty eight thousand, thirty seven thousand इसी के नियर अबाउट यहाँ पर हमें एक साइडवेज कंडीशन में ट्रेड करता हुआ दिख रहा है और एक रेजिस्टेंस एरिया के आसपास है। तो अभी क्या bitcoin का प्राइस नीचे गिर सकता है या bitcoin का प्राइस इस रेजिस्टेंस को तोड़कर ऊपर जा सकता है, इस पर बात करेंगे। तो हम देखेंगे तो bitcoin का प्राइस अभी आज के दिन, मतलब जो ये कैंडल क्लोज हुई है वीकली, इसमें क्लोज करने के बाद नीचे गिरने की कोशिश की है bitcoin के प्राइस ने। तो यहाँ पर देख सकते हैं थर्टी सेवन थाउजेंड के आसपास है। वहीं पर इथेरियम में भी गिरावट देखने को मिली है two point two eight percent की और लगभग टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास इथेरियम ट्रेड कर रहा है। बी एन बी में भी गिरावट देखने को मिली है और यहाँ पर जैसे ही आज के दिन की जो कैंडल क्लोज हुई है सुबह, उसके बाद से मार्केट में थोड़ा सा डाउनवर्ड मूवमेंट देखने को मिल रहा है। तो ये डाउनवर्ड मूवमेंट आगे कंटिन्यू रहता है कि क्या होता है आगे, इस पर समझने की कोशिश करेंगे। अब चलो यहाँ से चलते हैं चार्ट पर, वहाँ पर देखते हैं कि क्या है bitcoin के प्राइस का मूवमेंट और cryptocurrency मार्केट का सिनेरियो क्या हो सकता है इस हफ्ते के अंदर। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं मंथली क्लोजिंग। तो मंथली क्लोजिंग को आप देख सकते हो कि आज आखिरी दिन है, एक दिन और बचा है। आज के दिन के बाद से मंथली क्लोजिंग हो जाएगी। तो यहाँ पर हम देखेंगे ये मंथ की कैंडल है और यहाँ पर जो ये ब्लू कलर का मूविंग एवरेज है ये है ट्वेंटी पीरियड का सिंपल मूविंग एवरेज। तो इसके ऊपर ही लगातार प्राइस यहाँ पर क्लोज करने की कोशिश कर रहा है और उम्मीद करेंगे कि आज के दिन प्राइस में कोई गिरावट ना हो और इसके ऊपर ही हम क्लोज करें तो एक अच्छा बुलिश सिनेरियो भी बन सकता है। अब चलते हैं वीकली चार्ट पर, वहाँ पर समझने की कोशिश करते हैं कि क्या है। तो यहाँ पर वीकली चार्ट पर अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर एक अच्छा खासा कैंडल ने हंड्रेड पीरियड मूविंग एवरेज का सपोर्ट लिया है और इस जोन के आसपास जो हमारी एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था, यहाँ से प्राइस ने ऊपर बाउंस बैक करने की कोशिश की है। लेकिन आज जो वीकली कैंडल क्लोज हुई है, क्लोज होने के बाद जो न्यू कैंडल यहाँ पर जनरेट हुई है थोड़ा सा रेड है और शुरू मतलब ओपनिंग के बाद से लगातार गिर रही है। अगर हम आज की दिन जो छोटी सी कैंडल है इसके ऊपर कर्सर को रखते हैं तो हम देख सकते हैं कि thirty seven thousand nine hundred fourteen पर ये ओपन हुई है और हाई प्राइस थोड़ा सा ऊपर जाने के बाद लगातार प्राइस में गिरावट हमें देखने को मिल रही है। ठीक है, तो अभी आगे क्या हो सकता है, तो देखो यहाँ पर अगर हम डेली चार्ट की बात करते हैं तो डेली चार्ट पर बहुत अच्छे सिनेरियो समझ में आएगा। एक बुलिश सिम्टम है मेरे हिसाब से बीटीसी में, तो थोड़ा सा एक लेवल ब्रेक हुआ है, कहाँ पर ब्रेक हुआ वो भी बताऊंगा, ध्यान से देखना। उस लेवल को ब्रेक करने के बाद जब रीटेस्ट वाला मामला होता है तो रीटेस्ट करने आएगा, उसके बाद प्राइस में स्पाइक आ सकता है। जब रीटेस्ट का जितना टाइम लगेगा उतने टाइम थोड़ा सा मार्केट नीचे के साइड डाउनवर्ड मूवमेंट कर सकती है। तो यहाँ पर ध्यान से देखने वाली बात होगी। अभी देखो हम यहाँ पर एक सपोर्ट एरिया के पास हैं। सपोर्ट एरिया जो है यहाँ पर जो सपोर्ट एरिया अब बनकर आ रहा है, जो पहले thirty thousand to twenty eight thousand था, वो सपोर्ट एरिया थोड़ा सा यहाँ पर ऊपर हो गया है। थर्टी थ्री थाउजेंड या thirty two thousand nine hundred से twenty eight thousand six hundred के बीच का ये एरिया बन गया है, जो कि एक मजबूत सपोर्ट होगा bitcoin के प्राइस के लिए। ठीक है, तो अभी हम यहाँ पर देखेंगे, जैसे कि पिछले वीडियो में कुछ वीडियो में मैंने आपको बताया था कि ये हंड्रेड पीरियड का यहाँ पर इसको सपोर्ट मिल सकता है वीकली चार्ट पर। तो आप देख सकते हो कि बखूबी इसने हंड्रेड पीरियड का यहाँ पर सपोर्ट लिया है। और यहाँ से यहाँ तक देखेंगे तो यहाँ पर फिफ्टी पीरियड का ही सपोर्ट, जब पिछली बार गिरावट हुई थी मई के महीने में, तो वहाँ से पिछली बार में फिफ्टी पीरियड का ही सपोर्ट लेकर प्राइस ऊपर चला गया था। अभी थोड़ा सा अच्छा खासा गिरावट देखने को मिली है तो हमें हंड्रेड पीरियड का सपोर्ट मिला है। इसीलिए यहाँ पर दोस्तों मैं बताता हूँ आपको कि मूविंग एवरेज जो होते हैं वो आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस का बहुत बढ़िया काम कर सक करते हैं। और किसी एक वीडियो में मूविंग एवरेज को डिटेल समझाऊंगा। हालांकि मूविंग एवरेज को समझने वाली ज़्यादा चीज़ कठिन नहीं है आपके लिए, बस आप मूविंग एवरेज को ये मान के चलो कि जब प्राइस मूविंग एवरेज के ऊपर होता है, नीचे आने की कोशिश करता है, तो मूविंग एवरेज सपोर्ट का काम करते हैं। और जब प्राइस मूविंग एवरेज के नीचे होता है, प्राइस थोड़ा सा गिरने के बाद जब ऊपर जाने की कोशिश करता है, तो वहाँ पर मूविंग एवरेज रेजिस्टेंस का काम करते हैं। इसके अलावा मुझे मूविंग एवरेज का इससे ज़्यादा कोई वर्क नज़र नहीं आता है। अब चलते हैं डेली चार्ट पर, देखते हैं कि क्या है ब्रेक, जो लेवल जो ब्रेक हुआ है क्या है, कौन सा है और हम क्यों बुलिश हो सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर डेली चार्ट पर अगर हम देखेंगे तो ये जो येलो लाइन है और ये जो हल्की सी ग्रे कलर की लाइन है जो यहाँ पर क्रॉस ओवर करती दिख रही है, ये ट्वेंटी फिफ्टी पीरियड का मूविंग एवरेज है और टू हंड्रेड पीरियड का मूविंग एवरेज है। तो यानी कि यहाँ पर डेथ क्रॉस बना, प्राइस इसके नीचे आया, थोड़ा सा इसको जाकर ऊपर टेस्ट किया ट्वेंटी पीरियड को और उसके बाद नीचे गिरा। अब अगर देखोगे तो ट्वेंटी पीरियड एक डायनेमिक सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करता है बहुत अच्छे से। और यहाँ पर दोस्तों हम देखेंगे कि प्राइस इस जोन तक गया जो कि हमारी एक सपोर्ट जोन है, काफ़ी मजबूत एक सपोर्ट जोन है, डिमांड जोन भी बोल सकते हैं। यहाँ से प्राइस को अच्छा खासा नीचे गिरने के बाद एक अच्छा खासा रिएक्शन मिला और प्राइस लगातार ऊपर चल रहा है। यानी कि मार्केट की अगर यहाँ पर ये कैंडल्स अगर आप ध्यान से देखोगे तो जैसे कि यहाँ पर ये सॉलिड बॉडी आपको दिखी, इस कैंडल में सॉलिड बॉडी बड़ी दिखी, लेकिन वहीं पर अगर आप यहाँ पर देखोगे तो प्राइस यहाँ पर थोड़ा सा इन डिसीजंस कैंडल्स यहाँ पर आपको बनती दिख रही हैं। लेकिन आज के दिन की जो कैंडल है दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा बड़ी बनती दिख रही है जो कि रेड है। तो अभी यहाँ पर ब्रेकआउट लेवल देखते हैं कि क्या है वो ब्रेकआउट लेवल और क्यों मैं ऐसा कह रहा हूँ कि आने कुछ वक्त में bitcoin के प्राइस में थोड़ा सा बुलिश कंडीशन देखने को मिल सकती है।
तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि सबसे पहले यहाँ पर ये समझ लीजिए कि प्राइस इस पॉइंट से नीचे गिर रहा है, तो यहाँ पर एक हाई, दूसरा, तीसरा, चौथा, यानी कि इस ट्रेंड लाइन को अच्छे से यहाँ पर रिस्पेक्ट करता हुआ प्राइस चल रहा है, गिरता है, थोड़ा सा ऊपर जाता है, इस ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट करता है, फिर गिर जाता है, फिर प्राइस थोड़ा सा ऊपर चलता है, फिर यहाँ पर इस ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट करता है, हिट करता है और गिर जाता है, फिर यहाँ पर रिस्पेक्ट किया यानी कि ऊपर गया, इसको हिट किया इस ट्रेंड लाइन को, वाइट कलर की ट्रेंड लाइन को, और नीचे गिर गया। अब यहाँ पर किस लेवल की मैं बात कर रहा हूँ जो कि ब्रेकआउट हुआ है, तो यहाँ पर मैं आप देख सकते हो, आप बोल सकते हो कि ये ट्रेंड लाइन तो यहाँ पर कहीं पर भी ब्रेक होती नहीं दिख रही है, बिल्कुल अच्छे से रिस्पेक्ट करता हुआ प्राइस नीचे आ रहा है। अब यहाँ पर मैं आरएसआई को दिखाना चाहूँगा और पिछला एक ऐसा सिनेरियो दिखाना चाहूँगा कि उस वक्त भी ऐसा ही कुछ आरएसआई पर हुआ था और वहाँ से प्राइस ऊपर गया था। तो अभी फ़िलहाल देखेंगे, बाकी मार्केट है, cryptocurrency मार्केट है, यहाँ पर कुछ भी हो सकता है। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, जो लेवल मैं यहाँ पर दिखाऊंगा उसको ध्यान से देखिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर हम देख सकते हैं कि आरएसआई पर मैंने दो ट्रेंड लाइंस लगाई हैं और यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो प्राइस जब इस पॉइंट से यहाँ से मतलब इस तरह से रैली करता चला जा रहा था तो यहाँ पर आरएसआई में नीचे की तरफ मूवमेंट हो रहा था, यानी कि एक बेयरिश डाइवर्जेंस क्रिएट हो रहा था टॉप पर, और ये इस ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट करती चली गई ट्रेंड लाइन यहाँ तक, और यहाँ पर इसमें ब्रेकआउट मिला और यहाँ से आकर थोड़ा सा रिटेस्ट हुआ और ये जब ब्रेकआउट मिला तो यहाँ पर हमें प्राइस में भी एक अच्छा खासा रैली ऊपर देखने को मिली। तो थोड़ा सा सिनेरियो यहाँ पर अगर हम देखेंगे, थोड़ा सा चार्ट को जूम करके, तो यहाँ पर हम देखेंगे कि आरएसआई को यहाँ पर रिस्पेक्ट करता हुआ चल रहा है। इस टॉप पर प्राइस ऊपर से चलता चला जा रहा था और यहाँ पर एक बेयरिश डाइवर्जन इस पॉइंट पर क्रिएट हुआ और लगातार इस ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट करती हुई आरएसआई नीचे की साइड चल रही है। लेकिन यहाँ पर हम देखेंगे, अगर ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा कि इस ट्रेंड लाइन ने यहाँ पर आरएसआई को ब्रेक, आरएसआई ने ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर दिया है और यहाँ पर रीटेस्ट करने की कोशिश कर रही है। अगर दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, अगर फेक आउट नहीं होता है, यानी कहने का मतलब यह है कि अगर ये आरएसआई का फेक आउट नहीं है, क्योंकि हल्का सा आरएसआई ने यहाँ पर भी फेक आउट किया था और नीचे आरएसआई आ गई थी और उसके बाद अच्छी खासी गिरावट भी हुई थी, तो अगर ये फेक आउट नहीं है और यहाँ पर ये जेन्युइन हुआ और यहाँ से ऊपर चला वापस रिटेस्ट करके, तो फिर ये प्राइस को ऊपर ले आ सकता है। फिलहाल यहाँ पर डेली चार्ट पर अभी भी हम बेयरिश सिनेरियो क्रिएट कर, बेयरिश सिनेरियो के नीचे ही हैं, क्योंकि यहाँ पर हम 20 पीरियड के नीचे हैं और प्राइस जब गिरा था तो इस तरह से ऊपर जाने की कोशिश की है। तो प्राइस में थोड़ी बहुत यहाँ पर गिरावट आ सकती है नीचे, लगभग पैंतीस हज़ार तक। यहाँ पर मैं लेवल्स लगा देता हूँ, तो मुझे ऐसा लगता है कि लगभग पैंतीस हज़ार तक प्राइस नीचे आने की कोशिश कर सकता है यहाँ पर मे बी लगभग। ये देखो, ये मैं लेवल लगा देता हूँ, एक मिनट, ये देख सकते हैं कि लगभग इस पॉइंट पर प्राइस 35,300 तक आने के बाद बाउंस बैक कर सकता है अगर ये आरएसआई इस ट्रेंड लाइन के ऊपर ही रहती है। तो देखो यहाँ पर काफ़ी लोग नहीं समझेंगे कि आरएसआई पे ट्रेंड लाइन, भाई प्राइस एक्शन पे तो ट्रेंड लाइन लगाते सुना था, आरएसआई पे ट्रेंड लाइन, लेकिन इस तरीके की चीज़ें होती हैं। अगर बैक चार्ट आप bitcoin का या किसी भी cryptocurrency का उठा कर देखोगे या किसी भी शेयर का स्टॉक मार्केट का चार्ट उठाकर देखोगे, उस पर आरएसआई को जब प्लॉट करोगे तो एक जब डाउन ट्रेंड होता है तो आरएसआई में भी एक डाउन ट्रेंड होता है, वहाँ पर कंफर्मेशन हमें पहले ही मिल जाती है। कैसे मिल जाती है, यहाँ पर मैंने आपको दिखाया कि प्राइस ऊपर जा रहा था। अगर इस पॉइंट पर आप देखोगे तो प्राइस ऊपर चलता चला जा रहा था और आरएसआई इस पॉइंट से गिरने लगी थी और इस ट्रेंड लाइन को प्लॉट करने के बाद इस तरीके से ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट कर रही है आरएसआई। यहाँ पर इस वाइट कलर की ट्रेंड लाइन को प्राइस भी अच्छे से रिस्पेक्ट कर रहा है। अब यहाँ पर समझने वाली बात होगी कि यहाँ पर थोड़ा सा बुलिश सिनेरियो यहाँ पर समझ में आ रहा है आरएसआई के अकॉर्डिंग। और अगर यहाँ पर हम बात करेंगे आज की क्लोजिंग होने देते हैं तो मंथली क्लोजिंग भी हो जाती है, तो जो कल का जो वीडियो मैं आपको दूंगा वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, उसको बहुत ध्यान से देखिएगा क्योंकि वहाँ पर हमें सिनेरियो बहुत अच्छे समझ में आएगा कि आरएसआई सॉरी प्राइस 20 पीरियड के नीचे क्लोज कर रहा है या ऊपर क्लोज कर रहा है, तो उस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। अभी फ़िलहाल यहाँ पर आज के दिन <clears throat> थोड़ा सा यहाँ पर गिरावट वाला मामला दिख सकता है। लगभग अगर प्राइस में गिरावट होती है तो लगभग यहाँ पर हम 35,000 तक जा सकते हैं ईजिली। तो 35,000 के बाद जो सपोर्ट बनते हैं वो वही बनते हैं 33,000 और 30,000, 28,000, इस तरीके के सपोर्ट बनते हैं। तो यहाँ पर मैं कलर को थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ ताकि आपको देखने में सहूलियत हो। तो यहाँ पर मैंने इसको स्काई ब्लू कलर कर दिया है, तो आप देख सकते हैं 35,000 का लेवल है। यहाँ पर 35,000 का जो लेवल है वो स्काई ब्लू कलर का है। और यहाँ पर जो मैंने आज आपको समझाने की कोशिश की है, इसको थोड़ा सा अपने चार्ट पर प्रैक्टिस करके देखना, बहुत अच्छे से सिनेरियो समझ में आएगा। देखो इसी तरीके की जो ट्रेंड लाइन मैंने यहाँ पर ये प्लॉट की है अभी जो मैं आपको दिखा रहा हूँ आरएसआई पर, पिछली बार भी इसी तरह से देखोगे तो आरएसआई का ये हाई, ये हाई, ये हाई, ठीक है, इस तरीके से चार हाई आरएसआई ने लगाए जो पिछले हाई से कम थे, वहीं पर प्राइस ने चार हाई लगाए जो पिछले हाई से ज़्यादा थे। और यहाँ पर ये सिम्टम बन गया था, तभी मैंने उस वक्त भी एक वीडियो अपलोड किया था कि bitcoin का प्राइस नीचे गिर सकता है। तो यहाँ पर आप देखो कि bitcoin का प्राइस अच्छा खासा नीचे गिरने के बाद यहाँ पर कंसोलिडेट हुआ, आरएसआई यहाँ पर ब्रेक कर चुकी थी पहले, और उसके बाद प्राइस में एक अच्छी खासी रैली हमें देखने को मिली। तो सिंपल और सरल सी अपडेट देने की यहाँ पर मैंने कोशिश की है। आप देख सकते हो कि प्राइस आरएसआई यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, ठीक है, काफ़ी यहाँ पर हिट किया है आरएसआई ने, और यहाँ पर तोड़ने की कोशिश की है क्योंकि ट्रेंड नीचे की तरफ जा रहा है। जब ट्रेंड नीचे की तरफ जाता है तो आरएसआई को या प्राइस, प्राइस को उस ट्रेंड लाइन को तोड़ने में सहूलियत होती है। अगर यहाँ पर भी हम देखेंगे तो काफ़ी अच्छा खासा प्राइस यहाँ पर इस ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट करता हुआ नीचे गिर रहा है। थोड़ी सी गिरावट और कर सकता है क्योंकि यहाँ पर 20 पीरियड के आसपास गया है और वहाँ से नीचे की तरफ गिरने की कोशिश कर रहा है। तो अपनी नज़रें बना कर रखना बीटीसी के प्राइस में 35,000 तक का एरिया आ सकता है। यहाँ पर मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, उसका मतलब ये नहीं है कि कोई भी बंदा जाकर शॉर्ट की पोजीशन क्रिएट कर ले कि हाँ भाई मैंने कह दिया कि नीचे गिर सकता 35,000 तक, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि फ्यूचर के लिए मैं बिल्कुल आपको सख्त मना करता हूँ कि अगर आपको ट्रेडिंग नहीं आती तो फ्यूचर ट्रेडिंग मत करें। अब चलो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में आपको काफ़ी अच्छे समझ में आया होगा कि सिनेरियो मार्केट का आगे क्या बन सकता है। नेक्स्ट अपडेट मिलते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना, थाउजेंड लाइक का टारगेट है आप लोगों के लिए। जो नए हैं सब्सक्राइबर, जो नए हैं पहली बार देखना चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूर। अब मैं यहाँ पे इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। नेक्स्ट अपडेट मिलता हूँ, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।